सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के बारे में। तो स्कॉलरशिप में किस प्रकार से विद्यार्थियों से संबंधित सूचनाएँ अपडेट करनी है, किस प्रकार से उनके लिए अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद में किस प्रकार से उसको वेरीफाई या अनवेरीफाई करना है, यदि रिजेक्ट करना है तो किस प्रकार से करना है, इन सभी सवालों के जवाब आप सभी को आज के वीडियो में मिलने वाले हैं। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही इस वीडियो में आप बने रहिए। तो सबसे पहले हम चलेंगे सरल दर्पण के होम पेज पर। नीचे चलने के बाद कई सारे यहाँ पे आइकन आपको दिखाई देंगे। इसमें यहाँ पे स्कॉलरशिप वाला जो आइकन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा और जैसे ही स्कॉलरशिप वाले आइकन के ऊपर आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यदि आप इस पेज तक नहीं पहुंच पाते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, जहां से आप सीधे इस पेज पर पहुंच सकते हो। नीचे तीन प्रकार के लॉगिन यहां पे दिए गए हैं। गवर्नमेंट स्कूल लॉगिन दे रखा है यहाँ पे, यहाँ पे प्राइवेट स्कूल लॉगिन है, यहाँ पे इंचार्ज लॉगिन है। तो आपको इंचार्ज लॉगिन पे यहाँ पे चेक बॉक्स पे चेक करना है और नीचे देखिए यहाँ पे आईडी है, पासवर्ड है, ऊपर ऊपर यहाँ पे डालना है आपको स्टाफ आईडी डालनी है, स्कूल का यहाँ पे सलाह दर्पण आईडी डालनी है और स्टाफ आईडी के पासवर्ड यहाँ पे डालने हैं। ये सभी डालने के बाद नीचे यहाँ पे कैप्चा डालना है और नीचे लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। तो ये प्रोसेस रहेगा लॉगिन करने का। लॉगिन करने के बाद में इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे तीन प्रकार के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे ये बी एस एफ की अन्य योजनाओं के लिए है, बालिका शिक्षा प्रोत्साहन के लिए, ये राजश्री के लिए है और यहाँ पे प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए आवेदन यहाँ से होंगे। तो सबसे पहले इस पे हम चलते हैं। यहाँ से हमें स्कीम और सेशन सेलेक्ट करना होगा और नीचे सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए टोटल स्कॉलरशिप फ़िलहाल दो है और एससी के लिए छः से आठ और नौ नौ से दस के लिए आवेदन पत्र स्टार्ट हो चुके हैं, तो उनकी आ, उनके लिए हम आवेदन भर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमें आ, ये कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इनमें से हमको चलना है स्टूडेंट एलिजिबिलिटी पे। यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पर स्कीम एससी के लिए छः से आठ, नौ और नौ से दस के लिए आवेदन भरना स्टार्ट हो चुके हैं, तो हम छः से आठ सेलेक्ट कर लेते हैं या नौ से दस कर लेते हैं, नौ से दस कर लेते हैं और यहाँ पे क्लास नौ। तो यहाँ पे देखिए स्कीम रूल्स आ रहे हैं, तो इनको भी एक बार आपको ध्यान से पढ़ लेना है, सारी चीज़ें अपडेट कर लेनी है।
इसमें एससी के लिए है, जेंडर सभी के लिए है, आधार ऑथेंटिकेशन चाहिए, जन आधार ऑथेंटिकेशन भी होना चाहिए, बैंक डिटेल फ्रॉम जन आधार, और यहाँ पे स्टूडेंट का जन आधार बैंक से लिंक होना चाहिए, जन आधार में स्टूडेंट का खाता होना चाहिए और इनकम ढाई लाख से कम होनी चाहिए और क्लास का रिजल्ट पास होना चाहिए। यहाँ पर ये सभी एलिजिबिलिटी दी गई है। आपको यहाँ पे सौ स्टूडेंट पे क्लिक करना है तो नीचे क्लास के सारे स्टूडेंट आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर हमें ध्यान से देखना है, जो भी क्रॉस है उनको सही करना है। जैसे पहले स्टूडेंट के हम देखें तो जन आधार यहाँ तो यहाँ पर ऑथेंटिकेट नहीं है, तो इसको हम ऑथेंटिकेट करेंगे, उसके बाद ही यहाँ पे सब ग्रीन टिक होने चाहिए, तब जाके स्टूडेंट के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे यदि आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक और चीज़ दिखाई देगी कि जो एससी के स्टूडेंट नहीं हैं उनकी यहाँ पे कास्ट भी नहीं आ रही है। यहाँ पे देखिए, ये एससी का स्टूडेंट है, यहाँ पे इसकी कास्ट आ रही है, ये एससी का नहीं है तो कास्ट नहीं आ रही, इसके भी कास्ट नहीं आ रही, इसके भी कास्ट नहीं आ रही। तो हम जिस कैटेगरी को सिलेक्ट कर रहे हैं उस कैटेगरी वाले बच्चों के सामने ही कास्ट आ रही है। ये देखिए, यहाँ पे भी देखिए आप, दीपक रेगर एससी का स्टूडेंट है तो एससी यहाँ पे कास्ट आ रही है, बाकी नहीं आ रही है। तो इसकी आप ज़्यादा चिंता ना करें, लेकिन और जो चीज़ें हैं देखिए कौन कौन सी चीज़ें हैं और है इसमें। यहाँ पे क्लास है, जेंडर है, स्कॉलरशिप टाइप है, जन आधार ऑथेंटिकेशन और आधार ऑथेंटिकेशन है, फैमिली इनकम स्टेटस है, रिजल्ट स्टेटस है। तो ये चीज़ें आपको अपडेट करनी है। रिजल्ट स्टेटस आपको प्रपत्र नौ में करना है, फैमिली इनकम प्रपत्र नौ और बेनिफिशियरी जो मॉड्यूल है उसमें करना है। तो ये सभी चीज़ें प्रपत्र नौ, प्रपत्र पाँच और लाभकारी योजनाओं के लिए छात्र सूचनाओं में अपडेट करना है। तो ये सब अपडेट करने के बाद में आपको इसका दूसरा ऑप्शन का यूज करना है। जैसे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको चलना है, थ्री लाइन पे वापस चलना है, तो नीचे और ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। इसके बाद आपको अप्लाई और रिजेक्ट पे क्लिक करना है। सेकंड स्टेप जो फर्स्ट स्टेप है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे स्कीम सेलेक्ट करनी है नौ से दस और सौ स्टूडेंट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे दोनों क्लास आ गई नौ और दस। जिस भी क्लास के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने हैं उस पर क्लिक करना है। क्लास नौ पे मैंने क्लिक कर दिया है, तो यहाँ पे क्लास के सारे बच्चे यहाँ पे आ जाएंगे और इसके सामने अप्लाई और रिजेक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यदि आपको किसी कारण से विद्यार्थी का फॉर्म रिजेक्ट करना है तो रिजेक्ट पे क्लिक करना है और यदि वो एलिजिबल है तो अप्लाई पे आपको क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक, यहाँ पे सारे टिक ग्रीन मार्क होने चाहिए। यदि सारे ग्रीन मार्क नहीं है, ग्रीन टिक नहीं है तो विद्यार्थी फॉर्म नहीं भर पाएगा। तो इस प्रकार से देखो इसके अकाउंट की इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है तो इसको छात्रवृत्ति नहीं मिल पाएगी। तो जन आधार में बैंक की डिटेल इसको अपडेट करवानी होगी, तो हम इसको ऊपर से क्रॉस कर देंगे। जिन विद्यार्थियों के बैंक डिटेल नहीं आएगी उनका फॉर्म हम नहीं भर नहीं भर पाएंगे।
यहाँ पे देखिए दोस्तों, दो विद्यार्थियों के फॉर्म जिनकी डिटेल सही थी वो मैंने पहले भर दिए थे। तो भरने के बाद में इस प्रकार से आपको दिखाई देंगे। देखो, दीपक रेगर का फॉर्म मैंने भरा था, तो यहाँ पे अप्लाइड की डेट है, तो कल इक्कीस तारीख में मैंने फॉर्म भर दिया था। इसकी सारी सूचना सही थी, सारे टिक ग्रीन टिक आ रहे थे, तो इन बच्चों का फॉर्म हम भर सकते हैं। यदि सारे टिक ग्रीन टिक नहीं है तो पहले हम उनको ग्रीन करना होगा, सारी सूचनाएँ अपडेट करनी पड़ेगी और उसके बाद में हम फॉर्म भर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए day left for auto forward, यदि हम इसको ऑटो फॉरवर्ड नहीं भी करेंगे तो ये ऑटो फॉरवर्ड हो जाएगा और नौ दिन शेष बचे हैं, इसके बाद में ऑटोमेटिक ये फॉरवर्ड हो जाएगा। वेरीफाई की डेट ये कल मैंने वेरीफाई भी कर दिया, तो यस वेरीफाइड, तो यहाँ पे सारी डिटेल आ रही है, नौ दिन बचे हैं, फिर ऑटो फॉरवर्ड हो जाएगा। वेरीफाई भी कल कर दिया है और अप्लाई भी मैंने कर दिया है। यदि इसको हम देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे और डिलीट करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो फिलहाल हमें न तो इसको व्यू करना है न ही डिलीट करना है, तो बैक चलते हैं। देखिए पहला स्टेप था अप्लाई रिजेक्ट का, दूसरा स्टेप है वेरीफाई का। तो वेरीफाई के ऊपर क्लिक करते हैं तो जो फॉर्म भरे हैं वो यहाँ पे दिखाई देंगे। सौ पे स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे, कक्षा नौ के दो फॉर्म भर दिए हैं तो दोनों फॉर्म यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, इनको व्यू कर सकते हैं। और यहाँ पे वेरीफाई और अनवेरीफाई का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पे भी आपको ध्यान देना होगा, विद्यार्थी की सारी चीज़ें सही है तो इसको वेरीफाई करेंगे। मैंने अप्लाई कर दिया और वेरीफाई भी कर दिया। और यदि आप इसको चाहते हैं कि इस कुछ सूचना इसमें गलत थी, इनकम वगैरह सही नहीं थी, तो अनवेरीफाई वापस कर सकते हैं। और ये स्टूडेंट को भी मैंने कल अप्लाई किया था, लेकिन इसको मैंने वेरीफाई नहीं किया। तो वेरीफाई करने के लिए इस चेक बॉक्स पे चेक करेंगे। यदि आप सारे विद्यार्थियों को एक साथ वेरीफाई करना चाहते हैं तो ऊपर जो चेक बॉक्स है यहाँ पे, इसके ऊपर चेक करके सारे स्टूडेंट एक बार में सेलेक्ट हो जाएंगे और उसके बाद में यहाँ से वेरीफाई स्टूडेंट पे आप क्लिक करेंगे तो ये स्टूडेंट वेरीफाई हो जाएगा। सभी विद्यार्थियों को वेरीफाई करने के लिए नीचे भी इसमें नीचे भी यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन दिया गया है, वेरीफाई एप्लीकेशन, तो सारे के सारे एक साथ वेरीफाई हो जाएंगे। तो ये काम करने के बाद में ज़्यादा काम इसमें नहीं है साथियों, अधिकतर काम आपको प्रपत्र नौ, प्रपत्र पाँच और जन आधार ये चीज़ें अपडेट करने के बाद और छात्र लाभार्थी योजनाओं के लिए छात्र सूचना ये चीज़ें अपडेट करेंगे। उसके बाद में सारे टिक यहाँ पे ग्रीन मार्क हो जाएंगे। ग्रीन टिक सबके आने के बाद आप उनके फॉर्म भर सकते हो। इसके बाद इसमें तीसरा ऑप्शन है लॉक का। अभी फ़िलहाल लॉक का ऑप्शन यहाँ पे एक्टिवेट नहीं हो रहा है, तो कुछ समय बाद में ये एक्टिवेट हो जाएगा।